और भोपाल में मध्यप्रदेश की पहली ब्लाइंड विमन क्रिकेट टीम तयार की जा रही है बरकतुला युनिवरसिटी के प्लेग्राउंड में राजजभर से 60 लड़कियों का चोयन किया गया है और टीम 28 परवरी से 5 मार्स तक बैंगलूरू में होने वाले नैशनल ब्लाइंड विमन क्रिकेट टूनामेंट में भाग लेगी सोनू गोलकर ने ये बताया कि ब्लाइंड क्रिकेट टीम में कुल 14 प्लियर्स शामिल किया जाते हैं तीनों कैटेगरी B1, B2 और B3 में शामिल किया जाता है ब्लाइंड टीम के लिए एक खाथ तरहा की बॉल होती है हार्ड प्लास्टिक से बनी इस बॉल के अंदर छर्रे भरे होते हैं जिसकी जो आवाज सुनकर बल्ले बाज शॉट मारते हैं देखिए इनके लिए मुझे विशेश ये लगता है कि ये खुदी विशेश है ये खुदी स्पेशल है इनको मैं सिर्फ गाइड करती हूँ जैसे नॉम्ल बच्चों को हम बताता है ऐसा करना अयसा करना है लिए इंके अंदर एक स्पेशल होती है कि ये खुद ही अपने आप में स्पेशल है इनको सिर्फ गाइड करने की जिर्फ बलती है लेकिन आज सोनु सर के नित्रत में जो है कि हमारे MP में वी आज बूमन की, ब्लाइन बूमन की क्रिकेट टीम बनने जा रही है कहा जाता है कि अगर आपकी इच्छा शक्ती मजबूत हो तो आप कहीं पे भी अपनी रहा पा सकते हैं आज वही देखने को मिल रहा है, मद्द्य प्रदेश राजणी वॉपाल में पहली बार महीला करिकेट टीम का, सोनु भाई हमारेmos बसक्राइब बात करते हैं और हम महिलाओं की बात करें, महिलाओं को अलग-अलग social barrier है, issues है, लेकिन opportunities कम मलती है, और उनमें हम बात करें, डिव्यांग महिलाओं के लिए तो और कम opportunities हो जाती है, तो जब ने में मेंस का cricket start किया रहा, तब ही से हमारा यह था था कि हमें महिलाओं के लिए cricket start करना है, और हमने यह start किया, देखा जाए, तो आज एक नई सोच, इन बच्चियों में किता, आप देख रहे हैं किता उस्सा है, मुझे लगता है, क्योंकि हमने इन से बात की थी, अगर आप quarter final में जाओगे, वही हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब दी होगी, इन ललकियों ने कहा हम quarter final नी, final में पहुंच के दिखाएंगे, जब हम आए थे, यह लड़की आई थी, तब यह बॉल को भी नहीं पकड़ पा रही थी, आप आज देख रहे हैं कि किसने बढ़िया, शौट लगा रही है, यह चार दिन का improvement है, तो दस दिन में तो हम उमीद करते हैं कि जो यह सोच पार की आउट, camera person अश्कु खान के साथ, संजय डूमर्दी वोपाल